दोस्तों, यदि नज़दीकी भविष्य में आप इस तरह की स्टेनलेस स्टील की रेलिंग अपनी सीढ़ी पे, अपने घर की सीढ़ी पे, अपनी दुकान पे कहीं भी लगवाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं इस सीढ़ी के बारे में, इस रेलिंग के बारे में टोटल डिटेल से बात करने वाला हूं। क्या रेट स्टील है, क्या रेट हमारी लेबर होती है, कितने रुपए रनिंग फिट होता है या कितने रुपए किलो होता है, आपको कहां पे 304 का माल लगवाना चाहिए, कहां पे 202 का माल लगवाना चाहिए। यदि आप मिस्त्री से रनिंग फिट में ये रेलिंग लगवाते हैं तो इसकी पैमाइश किस तरह से होती है, तो टोटल डिटेल से बात करूंगा दोस्तों। यदि आप भविष्य में रेलिंग लगवाने के इच्छुक है तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, ध्यान से देखना, एक एक चीज को आराम से समझना। यदि कुछ समझ में ना आए तो कमेंट करके पूछ लेना। दोस्तों, मेरा नाम है मोली सिंह, आप देख रहे हैं S S fibre glass and fabrication works. दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पैमाइश किस तरह से होती है। किलो में यदि आप ले रहे हैं तो, तो सारा माल वेट के हिसाब से आ जाएगा, कुछ भी नहीं करना आपको। यदि आप रनिंग फिट के हिसाब से फिटिंग करवा रहे हो तो इसकी पैमाइश ऐसे होगी, यहां से ये हो गया साढ़े तीन फीट और इसके बाद यहां से ये वाली जो टॉप वाली जो पाइप है इसको इसका मेजरमेंट करते जाएंगे। जैसे जैसे ये घूम रही है वैसे वैसे इसका हाइट क्या है उससे रनिंग फिट का कोई लेना देना नहीं है। रनिंग फिट का मतलब है ये ऊपर वाली पाइप की काउंटिंग होगी, इसके अलावा आपका ये जो नीचे पिलर लगा है मेन, इसकी काउंटिंग होगी उसी के अंदर। ये साढ़े तीन फीट का है, इसके बाद ये वाली पाइप मापी जाएगी रनिंग फिट में। दोस्तों, अभी बात करते हैं प्राइस की। ये जो माल आप लगा हुआ देख रहे हैं ये जिंदल स्टील का माल है और ये 16 गेज का माल है। इसमें पर रनिंग फिट में दो किलो वेट है, चार सौ रुपए किलो के हिसाब से यह है आठ सौ रुपए रनिंग फिट हो गया। साठ रनिंग फिट माल लगा हुआ है, ऊपर देख सकते हैं आप, ऊपर से लेके नीचे तक टोटल जो माल है साठ रनिंग फिट माल लगा हुआ है। टोटल कीमत इसकी अड़तालीस हजार रुपए। यदि आप इसी माल को सस्ते में लगवाना चाहते हैं, माल तो तीन सौ चार का लगवाना चाहते हैं लेकिन आप इतना खर्चा नहीं करना चाहते, कम खर्च में ऐसी रेलिंग लगवाना चाहते हैं, जैसे कि ये सोलह गेज का माल है, चार सौ रुपये किलो है, एक रनिंग फिट में दो किलो वेट है, तो आठ सौ रुपये रनिंग फिट हो गया। यदि आप इसी को सस्ते में लगवाना चाहते हैं तो ये माल लगेगा बीस गेज का और छह सौ रुपये रनिंग फिट तीन सौ चार ग्रेड में ही यह रेलिंग आपकी बन जाएगी। इसके अलावा यदि आपका पैक स्पेस है, मतलब कि ऊपर छत है, घर के अंदर आप लगवाना चाहते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप दो सौ दो भी लगा सकते हैं, इससे भी कम खर्च में। यदि आप इतना खर्चा नहीं करना चाहते अड़तालीस हजार रुपया, लेकिन आप इसको हैवी में ही चाहते हैं, वजन भी कम ना हो, खर्चा भी कम हो, तो आपको यह छत्तीस हजार रुपये में बनेगी। छह सौ रुपये रनिंग फिट के हिसाब से पर रनिंग फिट में दो किलो वेट, सेम यही डिजाइन बन जाएगा।
ठीक है, 202 का माल लगेगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप 202 का माल लगवाते हैं तो आपको ये सारी की सारी रेलिंग घर के अंदर के लिए लगवानी चाहिए, ना कि ओपन स्पेस के लिए। यदि आप ओपन स्पेस के लिए 202 लगवा लेते हैं गलती से, तो इसमें रस्ट आने के चांसेस 70% हो जाते हैं। दोस्तों, यदि आप छत्तीस हजार रुपया भी खर्चा नहीं करना चाहते 60 फीट के लिए, तो आप साढ़े चार सौ रुपये रनिंग फीट के हिसाब से 202 ग्रेड का माल घर के अंदर के लिए ये लगवा सकते हैं रेलिंग, जिसमें 202 का माल होगा। यहाँ पे जो आप चार पाइप देख रहे हैं, इसकी बजाय तीन पाइप होगी। इसकी हाइट सेम ही रहेगी, 36 इंच हाइट है इस रेलिंग की। मेजरमेंट कैसे लेना है वो भी मैंने आपको बता दिया। चार तरह के आपको अलग-अलग प्राइस बता दिए। प्राइस मैं आपको अलग से लिख के भी दे देता हूं साइड में, जो कि आप देख सकते हैं। दोस्तों, अभी मैं एक बार फिर से वीडियो खत्म करने से पहले आपको फिर से एक बार बता देता हूं, 304 का माल है, 60 फीट लंबाई है इसकी, अड़तालीस हजार रुपये इसकी टोटल कॉस्ट है। यदि आप इसको कम खर्च में बनवाना चाहते हैं तो छत्तीस हजार में डेढ़ किलो पर रनिंग फिट में वेट आएगा, 20 गेज का माल लगेगा, 304 का माल लगेगा, छत्तीस हजार रुपये में बनेगी। और उससे भी यदि हल्की और सस्ती और बनवाना चाहते हैं तो 202 का माल लगेगा, 20 गेज का माल लगेगा, सत्ताईस हजार रुपये में, साढ़े चार सौ रुपये रनिंग फिट के हिसाब से ये रेलिंग सत्ताईस हजार रुपये में 60 रनिंग फिट की आपके लग जाएगी। आशा करता हूं रेलिंग से रिलेटेड, स्टील रेलिंग से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब मैंने इस वीडियो में दिए हैं। हो सके यदि आपको किसी चीज के बारे में जानकारी नहीं मिल पाई हो इस वीडियो के माध्यम से, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी एवरी संडे मैं रात को 9 बजे लाइव भी आता हूं, आप मेरे लाइव प्रोग्राम में आके मुझसे सवाल जवाब कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।